नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर आशुतोष पाठक आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel Civil Pitamah CivilEngineeringTrainingInstitute में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं highway engineering के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि है OGPC यानी open graded premix carpet. तो यहाँ पे जो हमने कोड बुक फॉलो की है वो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की स्पेसिफिकेशन फॉर रूरल रोड्स, जो कि इंडियन रोड कांग्रेस द्वारा पब्लिश की जाती है, उसको हमने यहाँ पे फॉलो किया है। तो पहले देख लेते हैं open graded premix carpet क्या होता है। तो open graded premix carpet जो हमारे पास होता है वो एक सरफेस कोर्स ही होता है, तो जिसमें हमारे पास जो एग्रीगेट यूज़ करते हैं open graded type of aggregate use करते हैं। यहाँ पे हम साइड की भाषा में बात करें तो टू टाइप ऑफ एग्रीगेट यहाँ पे यूज़ कर करते हैं, 20 M M down and 10 M M down, यानी 20 एम एम से नीचे का एग्रीगेट और 10 एम एम से नीचे का एग्रीगेट। जो हमारे पास 20 एम एम डाउन एग्रीगेट होता है उसमें जो हमारे पास वॉइड्स होते हैं वो 10 एम एम डाउन एग्रीगेट से फिल हो जाते हैं, लेकिन 10 एम एम डाउन एग्रीगेट के में जो वॉइड्स प्रेजेंट होते हैं वो ओपन रह जाते हैं, वो फिल नहीं हो पाते हैं। इस कारण जो हमारे पास ये सरफेस कोर्स होता है इसको open graded premix carpet यानी OGPC बोला जाता है। तो यहाँ पे जो हमने इमेज शो की है वो open graded premix carpet surface course किया गया है, जिसमें जो हमारे पास आप यहाँ पे वॉइड्स देख रहे हैं, अगर हम इसको जूम करके देखें तो हमारे पास जो वॉइड्स प्रेजेंट है यहाँ पे कुछ इस तरह के वॉइड्स ओपन रह जाते हैं, इस कारण हम इसको open graded premix carpet बोलते हैं। तो OGPC के ऊपर हम इस वॉइड्स को फिल करने के लिए seal coat अप्लाई करते हैं। तो seal coat अप्लाई करने के बाद जो हमारे पास सरफेस कोर्स होता है वो इस तरह का दिखता है। तो जो हमारे पास स्पेसिफिकेशन बुक है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की स्पेसिफिकेशन फॉर रूरल रोड्स में क्लॉज नंबर 506 में 20 एम एम OGPC यानी open graded premix carpet using bitumen के बारे में दिया हुआ है, स्पेसिफाई किया गया है जिसमें कि this work shall consist of the preparation, laying and compaction of premix surfacing material of 20 M M thick composed of small sized aggregate premixed with a bituminous binder on a previously prepared base। यानी जो पहले से प्रिपेयर बेस है उस पर 20 एम एम थिकनेस का जो हम OGPC यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं वो consist of small sized of aggregate premixed with a bituminous binder, यानी जो हमारे पास स्मॉल साइज्ड एग्रीगेट हैं वो प्रीमिक्स रहेंगे bituminous बाइंडर से और उसको प्रीवियसली प्रिपेयर्ड बेस के ऊपर बिछाया जाएगा, ले किया जाएगा, कॉम्पैक्ट किया जाएगा। तो इस तरह से जो OGPC होता है वो एक बियरिंग कोर्स की तरह एक्ट करता है। इस तो दोस्तों जो हमारे पास टू टाइप ऑफ मटेरियल यहाँ पे यूज़ होते हैं, वो एक बाइंडर यूज़ होता है। बाइंडर का मतलब है यहाँ पे हम बिटुमिन का यूज़ करते हैं। और एग्रीगेट में हमने पहले डिस्कस किया है ट्वेंटी एम एम डाउन और ten M M down aggregate use करते हैं। तो उसका क्या स्पेसिफिकेशन होता है वो कोड बुक में यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो हमारे पास जो प्रपोर्शनिंग ऑफ मटेरियल्स है वो टेबल नंबर 500.9 में स्पेसिफाई किया गया है कि 20 एम एम थिक OGPC के लिए 10 मीटर स्क्वायर के लिए कितनी quantity ऑफ मटेरियल रिक्वायर्ड होगी एग्रीगेट की और बिटुमिन की, ये उस टेबल में स्पेसिफाई किया गया है। तो यहाँ पे जो हमारे पास एग्रीगेट है, एग्रीगेट में हमने डिस्कस किया कि दो तरह के एग्रीगेट होते हैं, 20 एम एम डाउन और 10 एम एम डाउन। तो जो पहला एग्रीगेट है वो 20 एम एम डाउन है, वो उसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है nominal stone size of 13.2 M M which is passing on 22.4 M M sieve and retained on 11.2 M M sieve. यानी नॉमिनल साइज 13.2 एम एम दिया हुआ है जो कि 22.4 एम एम नॉमिनल साइज यानी सीव से पास होने वाला है और 11.2 एम एम सीव्स पे रिटेन्ड होगा। तो ये हमारे पास स्पेसिफिकेशन फर्स्ट वन का दिया है, जिसकी quantity 10 metre square of road surface के लिए 0.18 मीटर क्यूब यहाँ पे दी हुई है। जो दूसरा एग्रीगेट है वो 10 एम एम डाउन एग्रीगेट है, तो नॉमिनल साइज स्टोन साइज यहाँ पे 11.2 एम एम दिया हुआ है, जिस जो passing on 13.2 M M sieve and retained on 5.6 M M sieve, यानी 13.2 एम एम सीव से पास होने वाला और 5.6 एम एम सीव पे रिटेन्ड होगा। तो जो उसके बीच में जो मटेरियल होगा वो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जिसकी quantity 10 metre square road surface के लिए दी है 0.09 मीटर क्यूब। तो हमसे अगर कोई पूछता है कि 10 मीटर स्क्वायर के लिए कितना मटेरियल रिक्वायर्ड होगा, एग्रीगेट रिक्वायर्ड होगा, तो टोटल हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं 0.18 मीटर क्यूब और 0.09 मीटर क्यूब, तो 0.27 मीटर क्यूब यहाँ पे हमारे पास टोटल एग्रीगेट आता है। जो बाइंडर कंटेंट हमारे पास लग रहा है 10 मीटर स्क्वायर के लिए, तो दिया हुआ है for 0.18 metre cube of 13.2 M M nominal size stone at 52 K G bitumen per metre cube, यानी 1 मीटर क्यूब quantity के लिए 52 के जी बिटुमिन यहाँ पे रिक्वायर्ड है। तो जो हमारे पास 10 मीटर स्क्वायर के लिए मटेरियल quantity निकली थी 13.2 एम एम ग्रेड साइज के लिए, वो 0.18 मीटर क्यूब निकली थी। तो 0.18 मीटर क्यूब के लिए हमारे पास जो quantity आएगी वो 9.4 के जी आएगी। और वैसे ही for 0.09 metre cube of 11.2 M M nominal size stone at 56 K G bitumen per metre cube, यानी 1 मीटर क्यूब quantity के लिए 56 के जी बिटुमिन लग रहा है। तो 0.09 मीटर क्यूब के लिए कितना बिटुमिन लगेगा वो सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन से निकाला जा सकता है, जो कि 5.2 के जी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पे 10 metre of square road surface के लिए एग्रीगेट कितना लगेगा और बिटुमिन कितना लगेगा उसकी quantity स्पेसिफाई की है। तो टोटल बिटुमिन कंटेंट यहाँ पे हो जाएगा जब 9.4 केजी और 5.2 केजी को यहाँ पे ऐड करेंगे तो 14.6 केजी बिटुमिन यहाँ पे लगेगा, यानी 10 मीटर स्क्वायर रोड सरफेस के लिए 14.6 केजी बिटुमिन लगने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे quantity of materials required for one kilometre road section के लिए हम यहाँ पे निकालेंगे। तो जैसे कि हमारे पास 10 मीटर स्क्वायर रोड सेक्शन के लिए quantity को कोड में स्पेसिफाई किया है, तो एक किलोमीटर रोड सेक्शन के लिए कितना क्वांटिटी ऑफ मटेरियल लगेगा वो हम यहाँ पे निकालते हैं। तो यहाँ पे जो हमने रोड शो की है जिसकी लेंथ हमने वन किलोमीटर ली है यानी वन थाउजेंड मीटर, और विड्थ ऑफ कैरिज वे यहाँ पे three point seven five metre ली है। तो जो हमारे पास टोटल सरफेस एरिया हो जाएगा वो length into width of carriage way कर देंगे तो हम यहाँ पे total surface area of road यहाँ पे पता चल जाएगा। तो total surface area of road यहाँ पे हमारा निकलेगा one thousand into three point seven five, जो भी हमने अभी यूनिट ली है वो सब मीटर में ली है, तो टोटल सरफेस एरिया आएगा three seven five zero metre square. तो three seven five zero metre square के लिए कितना मटेरियल लगने वाला है वो हम अभी निकालते हैं। तो quantity of aggregate required for one kilometre road section के लिए कितना मटेरियल लगेगा, तो टेन मीटर स्क्वायर के लिए हमारे पास स्पेसिफाई किया गया है, तो three seven five zero metre square के लिए कितना लगेगा, तो जो thirteen point two M M grid size हमारे पास जो है उसके लिए हमारा मटेरियल टेन मीटर स्क्वायर के लिए zero point one eight metre cube दिया है, तो three seven five zero metre square के लिए हो जाएगी zero point one eight metre cube into three seven five, क्योंकि ये टेन मीटर स्क्वायर के लिए quantity दी है। तो जो total quantity of thirteen point two M M grid size निकलेगा वो sixty seven point five metre cube निकलेगा। और जो दूसरी quantity आएगी नॉमिनल स्टोन साइज और eleven point two M M grid size, तो जिसकी टेन मीटर स्क्वायर के लिए zero zero point zero nine metre cube specify की है, तो उसके लिए टोटल quantity आएगी zero point zero nine metre cube into three seven five, तो thirty three point seven five metre cube total quantity आएगी एग्रीगेट की। तो यहाँ पे हमने टोटल क्वांटिटी ऑफ एग्रीगेट निकाल ली दोनों ग्रिड साइज़ के लिए। तो हम बिटुमिन कंटेंट निकालते हैं कि बिटुमिन कंटेंट कितना लगेगा। तो quantity of bitumen for required for one kilometre road section यानी एक किलोमीटर रोड सेक्शन के लिए कितनी बिटुमिन लगेगा, तो स्पेसिफाई किया गया है फॉर 0.18 मीटर क्यूब के लिए 9.4 केजी लग रहा है। 3750 metre square total surface area है, तो उसके लिए 9.4 के जी इंटू थ्री सेवन फाइव करेंगे तो 3525 के जी बिटुमिन आएगा 13.2 एम एम ग्रिड साइज़ के लिए। और दूसरी ग्रिड साइज़ 11.2 एम एम है जिसके लिए quantity 10 मीटर स्क्वायर के लिए 5.2 के जी दी है, तो टोटल क्वांटिटी ऑफ बिटुमिन निकलेगा 5.2 के जी इंटू थ्री सेवन फाइव, तो 1950 के जी यहाँ पे बिटुमिन कंटेंट निकलेगा। तो टोटल क्वांटिटी ऑफ बिटुमिन निकलेगा हमारे पास 5475 के जी, यानी एक किलोमीटर रोड सेक्शन को कंस्ट्रक्ट करने के लिए जो टोटल quantity आएगी वो 5475 केजी bitumen यहाँ पे यूज़ होगा। तो इस तरह से हम quantity survey निकालते हैं open graded premix carpet का एक किलोमीटर रोड सेक्शन के लिए। तो, तो कितनी भी लेंथ की आपके पास रोड हो तो जो हमारे पास स्पेसिफिकेशन दिया है उसे सरफेस एरिया फाइंड करके हम यहाँ पे quantity फाइंड आउट कर लेते हैं कितनी quantity हमें रिक्वायर्ड हो, कितनी quantity मंगानी होगी OGPC करने के लिए, यानी open graded premix carpet करने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसी के साथ विदा लेते हूँ, मिलते हैं एक ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।